नमस्कार दोस्तों, हम UPMRC SCTO का पेपर डिस्कस कर रहे थे। लास्ट वीडियो में हम 25 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके थे और जो लास्ट हमारा 25वां क्वेश्चन था वो ये था कि जो हमारा एनर्जी बैंड गैप होता है वो थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से किस मटेरियल के बीच में ज़्यादा होता है। तो हमारा इसका आंसर क्या था, इंसुलेटर था कि जो बैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड रहता है उसमें थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज़्यादा गैप रहता है हमारा। कंडक्टर में तो क्या होता है, बैलेंस बैंड और हमारा जो कंडक्शन बैंड रहता है वो क्या रहते हैं, ओवरलैप रहते हैं। और सेमीकंडक्टर में जो बैंड गैप रहता है वो क्या रहता है, थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होता है। ये लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था। अब इसके आगे के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि in 8085 microprocessor M V I A twenty three H is an example of which addressing mode. तो यहाँ पे आपको एक ये इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, तो इसके बारे में पूछ रहे हैं कि कौन सी एड्रेसिंग मोड का एग्जाम्पल है। तो हमारे क्या होता है, इसमें बहुत सारे एड्रेसिंग मोड है, टोटल पाँच एड्रेसिंग मोड आपके यहाँ पे होते हैं eight zero eight five micro processor में। तो ये जो एग्जाम्पल है ना, ये है हमारा इमीडिएट एड्रेसिंग मोड का। आप कैसे याद रखेंगे कि ये इमीडिएट एड्रेसिंग मोड का है, तो आप देखिए कि जहाँ कहीं पे भी आपको ये इंस्ट्रक्शन लिखा मिले एम वी आई, तो एम वी आई इंस्ट्रक्शन है ना हमेशा इमीडिएट एड्रेसिंग मोड का इंस्ट्रक्शन है। तो आप देख लीजिए कि जहाँ पे भी आपको ये मिले क्या होगा, इमीडिएट एड्रेसिंग मोड का एग्जाम्पल होगा। अब इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो सेकंड साइड में ट्वेंटी थ्री एच लिखा हुआ है ये क्या हमारा डेटा है। तो इस डेटा को हमको क्या करना, जो रजिस्टर ए है यानी कि ए क्या यहाँ पे अक्यूमुलेटर है, उसमें क्या करना है, इमीडिएटली मूव करना है। तो इस इंस्ट्रक्शन का मतलब यहाँ पे ये है। बाकी जो पांच एड्रेसिंग मोड होते हैं उनके बारे में हम जल्दी जल्दी जान लेते हैं कि कौन कौन से होते हैं। पहला तो हमारा इमीडिएट एड्रेसिंग मोड हो ही गया, जिसके बारे में भी हमने अभी पढ़ा है। जैसे जिसका इंस्ट्रक्शन कुछ इस तरीके से था, जिसमें 45 यहाँ पे डेटा होता है और ये लेफ्ट साइड में ये होता है हमारा ऑपकोड कहलाता है और ये ऑपरेंड कहलाता है। तो 45 डेटा हमको किस में मूव करना है, रजिस्टर बी में। ऐसे ही सेकंड एड्रेसिंग मोड होता है वो जिसका नाम होता है रजिस्टर एड्रेसिंग मोड। इसमें हमारा क्या होता है, जो डेटा रहता है वो हमारा क्या होता है, किसी रजिस्टर में अवेलेबल होता है। ये आपका ऑपकोड है, ये आपका ऑपरेंड है। तो यहाँ पे क्या है, बी नाम का एक रजिस्टर है जिसमें हमारा क्या है, डेटा अवेलेबल है। तो हमारा क्या करना है कि जो कंटेंट है, क्या जो डेटा है हमारा बी रजिस्टर में, उसको क्या करना है, हमको मूव करना है किसमें, ए में। तो इसका मतलब क्या है हमारा, move the contents of register B to register A. इसका मतलब यहाँ पे ये है कि यानी कि रजिस्टर से रजिस्टर में ही हम मूव कर रहे हैं। यहाँ पे तो क्या हो रहा था, डायरेक्ट डेटा गिवन था हमको, जिसको हम रजिस्टर में मूव कर रहे थे इमीडिएट एड्रेसिंग मोड में। अब रजिस्टर नाम में ही रजिस्टर है, इसका मतलब क्या है कि रजिस्टर से ही रजिस्टर में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे मूव कर रहे हैं डेटा को। नेक्स्ट देखते हैं, ये क्या है हमारा डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। इसमें क्या होता है, ये भी कुछ इमीडिएट एड्रेसिंग मोड जैसा ही है बस, लेकिन डिफरेंस इतना है कि यहाँ पे क्या होता है, जो हमारा डेटा है ना जिस पे हमको ऑपरेशन करना है वो क्या होता है, किसी मेमोरी लोकेशन पे अवेलेबल होता है।
और जो मेमोरी लोकेशन है ना, वो हमारी यहाँ पे स्पेसिफाइड होती है। तो अब देखिए ये एग्जांपल है L D A two zero five zero. अब इसका मतलब क्या है कि load the contents of memory location into accumulator A, यानी कि यहाँ पे क्या हमको टू जीरो फाइव जीरो एक मेमोरी लोकेशन दिया हुआ है। यहाँ पे इस मेमोरी लोकेशन पे जो भी डेटा है हमारा या कंटेंट है उसको क्या करना है, हमको लोड करना है किसमें, अक्यूमुलेटर ए में। अभी हमने पीछे दो देखे थे, एक इमीडिएट एड्रेसिंग मोड, तो उसमें क्या होता था, इमीडिएट में डेटा गिवन था, डायरेक्ट मूव करना था। रजिस्टर में क्या होता है, रजिस्टर से रजिस्टर में ही मूव कर रहे थे। अब डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड में क्या कर रहे हैं, हमको यहाँ पे क्या गिवन है, लोकेशन गिवन है। तो इस लोकेशन पे जो भी डेटा है हमको उसको मूव करना है अक्यूमुलेटर में। ये आपने देख लिया डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। नेक्स्ट है रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। पहले था एक रजिस्टर डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, ये हमारा रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। इसमें देखते हैं हमारा क्या होता है। अब इसमें क्या हमारा कि the data to be operated is available inside a memory location. ये क्या है, हमारे मेमोरी लोकेशन में अवेलेबल रहता है, जिस पे हमको क्या करना है, ऑपरेशन करना है और जिस डाटा पे। आगे क्या है कि जो मेमोरी लोकेशन क्या है कि वो इनडायरेक्टली स्पेसिफाइड होता है एक रजिस्टर पेयर द्वारा। अब यहाँ पे क्या है कि ये एग्जांपल को ढंग से देखिए, मूव ए कोमा एम लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है कि एम यहाँ पे हमारा क्या है, एक मेमोरी लोकेशन है, जिसकी क्या हमको यहाँ पे कंटेंट जो भी है उसको मूव करना है किसमें, ए में। अब यहाँ पे पढ़ लीजिए, लिखा हुआ भी है कि move the contents of the memory location pointed by the H L pair to the accumulator. यानी कि ये जो हमारा मेमोरी लोकेशन है, इसका जो मतलब कि लोकेशन है वो क्या हमारा कहाँ पे मिलेगा, एच एल पेयर में। तो जो एच एल पेयर में हमारा लोकेशन मिल रहा है मेमोरी का, ये एड्रेस कर रहा है, तो उसको हमको कहाँ पे मूव करना है, अक्यूमुलेटर ए में। Move the contents of memory location pointed by the H L pair, यानी कि क्या बता रहा है, मेमोरी लोकेशन को कौन बता रहा है, एच एल पेयर बता रहा है। तो वहाँ से हमारा क्या करना है, हमारा इसको कंटेंट को अक्यूमुलेटर ए में क्या करना है, मूव करना है। इसका मतलब ये है। लास्ट होता है हमारा इम्प्लाइड और इम्प्लिसिट एड्रेसिंग मोड। अब इसमें क्या होता है कि हमारा the operand is hidden and the data to be operated is available in the instruction itself. अभी मैंने बताया था कि लेफ्ट साइड में आपका क्या होता है, ऑपकोड होता है, राइट साइड में जो लिखा रहता है हमारा वो क्या होता रहता है, ऑपरेंड रहता है। अब जो इम्प्लाइड या इम्प्लिसिट एड्रेसिंग मोड है, इसमें क्या रहता है, हमारा ऑपरेंड गिवन ही नहीं होता, हिडन होता है वो। और जो इसमें मतलब जो भी हमको डेटा ऑपरेट करना है, जिस पे ऑपरेशन करना है, वो क्या रहता है, हमारे इंस्ट्रक्शन में ही रहता है। अब सी एम ए है जैसे, इसका मतलब क्या है, finds and stores the ones complement of the contents of the contents of the accumulator A in A. इसका मतलब क्या है कि जो अक्यूमुलेटर में जो कंटेंट पहले से है उसको ये क्या कर देगा, वंस कॉम्प्लीमेंट करेगा। सी एम ए इंस्ट्रक्शन क्या करेगा, इसका अक्यूमुलेटर में जो भी कंटेंट दिया हुआ हमारा उसका वंस कॉम्प्लीमेंट करेगा और उस, उसके बाद क्या कर देगा, फिर से उसको अक्यूमुलेटर में ही ये क्या कर देगा, स्टोर कर देगा। यानी कि इसमें परफॉर्म क्या हो रहा है, वंस कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म हो रहा है। किस पे परफॉर्म हो रहा है, अक्यूमुलेटर का डेटा में परफॉर्म हो रहा है, और फिर से कहाँ पे सेव हो रहा है, अक्यूमुलेटर में सेव हो रहा है।
तो इस तरीके से एग्जाम्पल है, आपको थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस याद रखना है सारे एड्रेसिंग मोड्स में। अभी क्वेश्चन में हमसे सिर्फ इमीडिएट एड्रेसिंग मोड का यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं। ये है हमारा energy lost due to stresses during each cycle in the core of transformer working at 50 hertz is 6 joule. यहाँ पे क्या है, हमको एनर्जी गिवन है, एक तो एनर्जी कितनी है 6 जूल गिवन है, फ्रीक्वेंसी हमको गिवन है 50 हर्ट्ज। आगे क्वेश्चन में हमको कह रहा है what will be the power loss due to stresses, power loss हमको पूछ रहा है। अब हम जानते हैं कि जो एनर्जी क्या होती है हमारी, पावर इनटू टाइम होती है, ये तो आपको पता है। पावर लॉस निकालना है तो क्या करेंगे, एनर्जी बाय टाइम, या फिर इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ एनर्जी इनटू फ्रीक्वेंसी, बिल्कुल लिख सकता हूँ। अब एनर्जी हमारी कितना गिवन हमको 6 जूल गिवन है, फ्रीक्वेंसी हमारी कितनी हर्ट्ज है, 50 हर्ट्ज है। जब आप इसको आगे सोल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स फाइव द थर्टी, तो ये कितना आ गया 300 वोट आपका कितना आ गया, पावर आ गया। तो पावर लॉस कितना होएगा आपका 300 वोट। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the phasor values of voltage and current are. यहाँ पे वोल्टेज और करंट की फेजर वैल्यूज गिवन है। आगे हमसे क्या पूछ रहा है, फेज डिफरेंस पूछ रहा है दोनों के बीच में। तो आप क्या कर रही है, रेफरेंस पॉइंट बना लीजिए कुछ, यहाँ पे 0 डिग्री है ना। अब वोल्टेज जो है हमारा क्या कर रहा है, यहाँ पे 30 डिग्री लीड कर रहा है, यहाँ पे यानी कि ये 30 डिग्री इस तरीके से हमारा क्या है वोल्टेज है, ऐसे मान लेते हैं यहाँ पे वोल्टेज है और यहाँ पे 0 डिग्री है हमारा। अब करंट क्या है, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री क्या कर रहा है हमारा, लैग कर रहा है, ये माइनस फोर्टी फाइव डिग्री, ये क्या है हमारा करंट। अब दोनों के बीच में फेज डिफरेंस अगर आप टोटल देखेंगे तो कितना आएगा, फोर थर्टी प्लस फोर्टी फाइव, इन दोनों का एडिशन हो जाएगा, यही आएगा हमारा टोटल, यानी कि कितना हो गया टोटल 75 डिग्री का हमारा क्या आ रहा है, फेज डिफरेंस आ रहा है वोल्टेज और करंट के बीच में। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, if the deflecting torque is a, यहाँ पे बोल रहा है हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क दिया हुआ है हमको, क्या दिया हुआ है, ए दे रखा है इसकी value. Controlling torque is B, जो कंट्रोलिंग टॉर्क टीसी रहता है वो हमको बी दिया हुआ है। एंड डैम्पिंग टॉर्क, जो हमारा डैम्पिंग टॉर्क है ये हमको क्या दिया हुआ है, C. Then for an indicating type instrument, अब इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट के लिए हमारे पूछ रहा है कि इनमें से कौन से जो इक्वेशन है वो सही है। अब जैसे देखिए दोस्तों, कोई भी इंस्ट्रूमेंट रहता है अगर इस तरीके से है तो उसका जो पॉइंटर रहता है इंडिकेट करता है, एक फोर्स इधर की साइड लगता है हमारा, एक फोर्स इधर की साइड लगता है, दो फोर्स लगते हैं। जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क रहता है वो इस इधर की साइड लगता है हमारा, और कंट्रोलिंग टॉर्क इसके अपोजिट में लगता है। डिफ्लेक्टिंग और कंट्रोलिंग रहते हैं जो क्या होते हैं एक दूसरे के अपोजिट में लगते हैं। और पॉइंटर स्टेबल पोजीशन में कब आता है, जब हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और कंट्रोलिंग टॉर्क क्या होते हैं हमारे इक्वल होते हैं, तब हमारा पॉइंटर रहता है जो स्टेबल पोजीशन में आता है। और जो डैम्पिंग टॉर्क रहता है वो हमारा वो क्या करता है, जो ऑसिलेशंस होते हैं स्टेबल पोजीशन पे आने के बाद छोटे से थोड़े थोड़े जो ऑसिलेशंस होते रहते हैं उनको क्या करता है, डैम्प आउट करता है, उनको ख़त्म करता है। तो हमारा स्टेबल स्टेबल पोजीशन मानने के लिए कंडीशन क्या है कि जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और कंट्रोलिंग टॉर्क रहते हैं इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स में वो क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं। यानी कि डिफ्लेक्टिंग टॉर्क हमको ए दिया हुआ है और कंट्रोलिंग कंट्रोलिंग टॉर्क बी दिया हुआ है, तो यानी कि हमारी इक्वेशन ए बराबर बी आ जाएगी, जो कि ऑप्शन बी में दे रखी है, तो ये हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in 8086 microprocessor in order to enable higher order byte of data, यहाँ पे क्या करना है हमको अनेबल करना higher order byte of data, which signal is use, यानी डैश सिग्नल इज यूज, कौन सा सिग्नल यूज करते हैं हमको हायर ऑर्डर अगर बाइट डेटा को अनेबल करना है, तो इसके लिए हम करते हैं B H E. B H E का फुल फॉर्म है यहाँ पे बस हाई अनेबल। ये क्या होता है, एक्टिव लो सिग्नल होता है। एक्टिव लो सिग्नल का मतलब क्या है कि अगर इनपुट में आप जीरो देंगे तब जाके एक्टिवेट होगा। क्यों, देखिए यहाँ पे ऊपर बार लगा हुआ है, यानी कि बी एच ई की वैल्यू अगर मैं जीरो पुट करता हूँ और बार लगाता हूँ क्या होता है, वन आ रहा है, तो क्या हो रहा है कि अब ये एक्टिवेट हो रहा है, इसलिए इसको क्या कहते हैं एक्टिव लो, यानी कि जब लो वैल्यू देते हैं तब जाके ये एक्टिव होते हैं। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि एक्टिव लो सिग्नल्स किस तरीके के होते हैं, एग्जांपल दे देंगे, पूछ लेंगे इनमें से कौन सा एक्टिव लो है, इस तरीके से। तो ऑप्शन सी और डी दोनों करेक्ट हैं एक्टिव लो के लिए। बाकी हायर ऑर्डर बाइट डेटा को अनेबल करना है तो हम क्या करेंगे, बी एच ई बार सिग्नल का यूज करेंगे। बाकी इसके बारे में आप देख सकते हैं कि जो बी एच ई बार जो सिग्नल रहता है ना, तो ये क्या आता है हमारा पिन नंबर थर्टी फोर पे कनेक्टेड होता है। और इसका फुल फॉर्म मैंने आपको बता ही दिया था कि बस हाई अनेबल, जब हम कब जब हमको कभी भी डेटा ट्रांसफ़र करना होता है हायर ऑर्डर बस पे, कि डी एट से जो डी फिफ्टीन वाली जो बस का एड्रेस रेंज होती है, इस पे हमको अगर डेटा ट्रांसफ़र करना है तो हम क्या करेंगे, सिग्नल का यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is represented in the given figure. अब यहाँ पे ऑप्शन ए है वो पढ़ते हैं कि source M is a current. अब अच्छा यहाँ पे सोर्स दिए हुए हैं आपको, सोर्स एम है एक सोर्स एन है। आप देखिए कि करंट डिपेंडेंट है कि वोल्टेज डिपेंडेंट है। यहाँ पे सोर्स दोनों वैसे तो करंट सोर्स है, यहाँ पे यहाँ पे क्या है डायरेक्शन से हो रही है, ये है तो करंट सोर्स, लेकिन डिपेंडेंट किस पे है ये देखिए, यहाँ पे आई एक्स लिखा हुआ है और आई एक्स क्या आ रहा है, यहाँ पे फ्लो हो रहा है करंट, यानी कि ये सोर्स एम है जो क्या हमारा करंट डिपेंडेंट है। अब आप ये देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है सोर्स की, फाइव वी वाई, और वी वाई के जो है ये कहाँ पे हमारा यहाँ पे है, ये वोल्टेज है, तो ये क्या होगा हमारा वोल्टेज डिपेंडेंट होगा। तब अब ऑप्शन में देख लेते हैं कि सोर्स एम तो हमारा करंट डिपेंडेंट है और सोर्स एन है हमारा वोल्टेज डिपेंडेंट। तो ऑप्शन बी में ये बिल्कुल सही दे रखा है कि सोर्स एम है वो तो करंट डिपेंडेंट है और सोर्स एन है जो कि हमारा वोल्टेज डिपेंडेंट है, तो इसलिए ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, एक consumer has five lamps of forty watt, forty watt के कितने हमारे, फोर्टी वाट के फाइव लैम्प्स हैं हमारे each and two fans of three hundred watt. अब ये यहाँ पे आगे क्या दे रखा है हमारे, दो फैन है थ्री हंड्रेड वाट के।
कितने? दो फैन। ये तो हमारे फैन है, ये हमारे क्या है, लैंप्स हैं। आगे क्या कह रहा है, on an average he uses the appliances for five hours a day, यानी कि डेली ये क्या करता है, पाँच घंटे क्या करता है, अप्लायंसेस को यूज़ करता है। अब क्या पूछ रहा है हमसे, energy consumption for the month of April. April month के लिए एनर्जी कंजप्शन पूछ रहा है। तो जो अप्रैल रहता है दोस्तों, उसमें क्या होता है, टोटल कितने डेज होते हैं, थर्टी डेज होते हैं। अप्रैल में कितने होते हैं हमारे, तीस दिन होते हैं। तो इसके लिए हमारा टोटल एनर्जी कंजप्शन हमसे पूछा है। तो हम जानते हैं कि एनर्जी हमारा कितना होता है, पावर इंटू टाइम होता है, ठीक है। तो अब टोटल पावर देख लेते हैं सबसे पहले, तो उसके बाद उसको टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे हम, तो इजीली हम क्या कर सकते हैं, एनर्जी को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब लैंप की टोटल पावर देखेंगे दोस्तों आप, तो लैंप में जो पावर निकल के आएगी दोस्तों लैंप की, वो कितनी निकल के आएगी, चालीस वोट का एक लैंप है, आ, तो टोटल पाँच लैंप की पावर कितनी हो जाएगी, यहाँ से आपकी टू हंड्रेड वोट हो जाएगा। और अगर आप फ़ैन के लिए देखेंगे दोस्तों, तो फ़ैन की टोटल पावर कितनी निकल के आ जाएगी, थ्री हंड्रेड वोट का एक फ़ैन है, टोटल दो फ़ैन है, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड वोट। तो अब आप हमारा क्या हो रहा है, टोटल पावर अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये कितना आ गया, एट हंड्रेड वोट टोटल हमारी पावर आ गई है। अब एनर्जी निकालनी है, टोटल पावर हमको पता चल गई है कितनी है, एट हंड्रेड वोट हमारी टोटल पावर है। अब आगे क्या दे रखा है हमको, टाइम दे, टाइम बताना है, तो टाइम क्या है, पाँच घंटे हमारा डेली यूज हो रहा है इसका, और कितने दिन हो रहा है, थर्टी डेज के लिए हमको निकालना है। अब इन सबको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा सीधा आंसर आ जाएगा, eight hundred into five into thirty को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका निकल के आएगा ये one two zero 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 watt में आएगा। जब आप किलो वाट में कन्वर्ट करेंगे तो आपका आ जाएगा ये वन ट्वेंटी किलो वाट। तो ऑप्शन जो हमारा डी है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following has the largest number of free electrons. ये क्वेश्चन बहुत ईजी है कि सबको पता है कि largest number of free electrons किस में अवेलेबल होते हैं, आपके कंडक्टर में होते हैं। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the given circuit V B E equals to one volt, यानी कि जो ये वी बी है इसकी वैल्यू क्या दे रखी है हमको, वन वोल्ट दे रखी है यहाँ पे। Then I B, current I B की वैल्यू हमको क्या करनी है यहाँ पे निकालनी है। तो क्या करते हैं यहाँ पे इस तरीके से हम क्या करते हैं के वी एल लगा देते हैं और ईजिली निकल जाएगा। यहाँ पे वी सी सी दे रखा है आपको, तो के वी एल लगाएंगे हम तो किस तरीके से आएगा, minus fifteen plus three point five K I B plus V B E equals to zero, इस तरीके से कुछ निकलेगा और के वी एल की क्वेश्चन आएगी हमारी। जब आई बी आप निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, fifteen minus V B E, V B की वैल्यू क्या दे रखी है, वन वोल्ट दे रखी है, तो यहाँ पे डायरेक्ट वन पुट कर देता हूँ मैं, divided by three point five K.
अब आगे देखेंगे तो हमारा ये आ जाएगा fourteen divided by three point five और के से मिली में चल जाएगा, मिली एम्पियर करंट है तो इतना हमारा करंट आ जाएगा। जब आप इसको सोल्व करोगे, फोर्टीन में डिवाइड करोगे आप थ्री पॉइंट फाइव का, तो आपका ये निकल के आ जाएगा फोर मिली एम्पियर। तो ऑप्शन बी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे कि four M four milli ampere आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आई बी की वैल्यू होएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, number of NAND gates required to realise a half adder circuit. दोस्तों जो हाफ एडर सर्किट होता है उसके लिए हमको कितने नैंड गेट्स की रिक्वायरमेंट होती है ये हमसे पूछा है। तो टोटल नैंड गेट्स हमको चाहिए होते हैं फाइव। ये नैंड गेट का लॉजिक सर्किट बनाया हुआ है हाफ हाफ एडर का नैंड गेट का यूज करके। तो इसमें देखिए एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच हमको क्या है नैंड गेट्स की रिक्वायरमेंट पड़ रही है यहाँ पे। अगर यहीं पे क्वेश्चन पूछा होता हमसे कि नोर गेट कितने चाहिए हाफ एडर को रियलाइज करने के लिए, तो भी हमारा आंसर क्या होता है पाँच। तो आप याद रख ले कि भले ही नैंड या भले ही नोर के लिए पूछ ले हमसे हाफ एडर सर्किट को रियलाइज करने के लिए, आंसर हमारा कितना आएगा फाइव। अब इसका आप यहाँ पे पूरा सर्किट भी देख सकते हैं किस तरीके से क्या होता है। हाफ एडर का मतलब क्या है हमारे कि यहाँ पे दो इनपुट है ए और बी, दोनों को ऐड करने पर समेशन एस आ रहा है हमारा और कैरी सी आ रही है। यहाँ पे जीरो जीरो का ऐड कर रहे हैं तो जीरो आ रहा है, कैरी जीरो, जीरो वन पे वन आ रहा है, कैरी जीरो, वन जीरो पे वन आ रहा है समेशन और कैरी जीरो, वन वन को जब ऐड कर रहे हैं समेशन जीरो आ रहा है और कैरी क्या आ रहा है हमारा वन। तब जब इसकी एस की आप इक्वेशन निकालोगे तो ये निकल के आएगी आपकी A bar B plus A B bar. अब ये जो इक्वेशन होती है क्या हो रही है, इसको एक्सोर भी कहते हैं हम, तो ए एक्सोर बी भी लिख सकते हैं। और जब कैरी का आप लिखोगे इक्वेशन तो ये ए बी निकल के आता है। तो इसलिए डायरेक्ट हम इसका स्मॉल सर्किट छोटा सा अगर बनाना चाहें तो इस तरीके से बनेगा। एक तो समेशन के लिए ए एक्सोर भी चाहिए हमको, तो यहाँ पे हमने एक्सोर गेट यूज कर लिया, ए एक्सोर बी निकल के आ गया यहाँ से सम। और कैरी में हमको ए और बी चाहिए तो मल्टीप्लिकेशन ए और बी का हो रहा है तो एंड गेट यूज कर लेंगे, तो इस तरीके से हमारा निकल के आ गया। लेकिन हमको नैंड गेट बनाना है तो नैंड गेट के थ्रू हमको यहाँ पे क्या ए एक्सोर बी लेके आना है, A R B plus A B bar और कैरी लेके आना ए बी। तो उसके लिए हमारा सर्किट कुछ इस तरीके से बनेगा। यहाँ पे समेशन निकल के आएगा हमारा वो ए एक्सोर बी वाला, और यहाँ पे कैरी निकल के आएगा हमारा ए बी, जब इसको आप पूरा देख सोल्व करेंगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A J F E T has a drain current of five milli ampere. यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है आपको, ये फाइव मिली एम्पियर क्या दिया हुआ है, ड्रेन करंट I D दिया हुआ है, I D S S दिया हुआ है आपको यहाँ पे ten milli ampere, V G S दिया हुआ है, वी जी एस या फिर इसको वी पी पी कहते हैं, पिंच ऑफ वोल्टेज या कट ऑफ वोल्टेज। और आगे दिया the value of V G S will be, यहाँ पे वी जी एस की वैल्यू आपके से यहाँ पे पूछी है। तो जे एफ ई टी में जो हमारा फॉर्मूला होता है इसका ये क्या होता है, I D equals to I D S S One minus V G S upon V P का होल स्क्वायर। इस तरीके से हमारा क्या होता है, यहाँ पे फॉर्मूला होता है। अब हमको यहाँ पे क्या है, ये वी जी एस को निकालने के लिए हमको यहाँ पे बोला है। तो क्या करते हैं, हम सारी वैल्यूज हमको पता है रख देते हैं, वैल्यूज पुट कर देते हैं। तो आईडी की वैल्यू हमको कितना दिया हुआ है, फाइव मिली एम्पियर दिया हुआ है, और I D S S की हमको टेन मिली एम्पियर दिया हुआ है। वन माइनस वी जी एस हमको निकालना है, वी पी की वैल्यू माइनस सिक्स दिया हुआ है हमको और इसका स्क्वायर कर रखा है। अब देखिए इसको अब मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, फाइव डिवाइडेड बाय टेन, ठीक है, इक्वल्स टू वन माइनस ये प्लस हो जाएगा आपका वी जी एस बाय और सिक्स, इस तरीके से लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर हो जाएगा। अभी दूसरी साइड ये कट जाएगा, यहाँ पे वन बाई टू आ जाएगा, तो यहाँ पे वन बाई रूट टू आ जाएगा आपका, और one plus V G S by six आ जाएगा। अब आगे और सोल्व करोगे आप इसको तो वन बाई रूट टू होता है आपका पॉइंट सेवन जीरो सेवन। तो अब आगे आप सोल्व कर सकते हैं इसको। अब जब आगे आगे सोल्व करेंगे तो one by point seven zero seven ये हो गया आपका यहाँ पे, और उधर वन को लेके जाएंगे तो आप माइनस वन हो जाएगा, और इधर आपका बचेगा ये V G S by six. जब आप इसमें से माइनस वन करेंगे पॉइंट सेवन जीरो सेवन में से, तो ये कुछ आएगा आपका minus point two nine two two nine two eight करके आएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हम सिक्स से, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, वी जी एस निकल के आ जाएगा। जब आप इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर कुछ इस तरीके से आ जाएगा, V G S equals to आ जाएगा minus one point seven six के इक्वल आ जाएगा लगभग। तो जो हमारा ऑप्शन बी है यहाँ पे वो हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। इस तरीके से आप इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, in the context of core type induction furnace consider the following. यहाँ पे कौन से फर्नेस की बात कर रहे हैं, कोर टाइप इंडक्शन फर्नेस की बात कर रहे हैं। तो दो पॉइंट दिए हुए हैं यहाँ पे। It suffers from pinching effect, it is suitable for intermittent service. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा ऑप्शन सी होगा कि यहाँ पे जो जो हमारा core type induction induction furnace होता है, इसमें ये इसमें क्या होता है, हमारे पिंचिंग इफेक्ट होता है एक। लेकिन आगे जो क्यू दे रखा है उसमें क्या लिख रखा है, it is suitable for intermittent service. तो ये गलत दे रखा है कि इंटरमिटेंट सर्विसेज के लिए हमारा क्या है, ये सूटेबल नहीं है। जो core type induction induction furnace जो होता है हमारा कुछ इस तरीके का होता है। इसमें क्या होता है, एक हमारा कोर होता है, आयरन कोर होता है, ये जो दिख रहा है आपको, और हमारा ये एज ए ट्रांसफार्मर प्रिंसिपल पे वर्क करता है एक तरीके से। तो प्राइमरी रहता है, यहाँ से हम सकते हैं, और सेकेंडरी में क्या होता है, हमारा एक एनुलर हार्थ होता है जिसमें हमारा चार्ज फिल हुआ रहता है, यानी कि जिसकी भी हमको हीटिंग करनी होती है वो यहाँ पे चार्ज रहता है। तो प्राइमरी में जब हम करंट देते हैं तो सेकेंडरी में करंट इंड्यूस होता है, जिसके कारण यहाँ पे हीटिंग होती है।
अब पिंचिंग इफेक्ट क्या होता है कि जब हमारे करंट डेंसिटी क्या होती है 5 एम्पियर पर एम एम स्क्वायर से ज़्यादा हमारी अगर करंट डेंसिटी हो जाती है तो वहाँ पे क्या हो जाता है हमारा सेकेंडरी में जो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स प्रोड्यूस होता है, तो जिसके जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स प्रोड्यूस होता है ना, इसके कारण हमारा क्या हो जाता है, इंटरप्शन हो जाता है। सेकेंडरी करंट जो आई टू फ्लो होता है उसमें का इंटरप्शन हो जाता है। अब उस इंटरप्शन के कारण क्या हो जाता है, जो हमारी हीटिंग रहती है वो भी इंटरप्ट हो जाती है। तो जो ये इफेक्ट हो रहा है हम हाई डेंसिटी ऑफ करंट के कारण, इसी को हम क्या कहते हैं, पिंच इफेक्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is an automatic control system. तो यहाँ पे तो ऑप्शन बी देखते ही पता चल रहा है कि कौन सा हमारा ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम होगा। ऑटोनोमस कार जो रहेगी वो हमारी क्या रहेगी, ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम पे बेस्ड रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following logical expression is incorrect. इनमें से हमसे पूछ रहा है कि कौन सी लॉजिकल एक्सप्रेशन हमारी क्या है, इनकरेक्ट है। तो देखिए पहली तो सही है कि वन में अगर हम कुछ भी ऐड करते हैं ना तो वो वन ही आ जाता है। ए प्लस बी का जो होल बार है इसको हम क्या लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ए बार बी बार। ये क्या हमारे डी मॉर्गन्स लॉ है, तो उनकी मदद से हम इस तरीके से लिख सकते हैं। और जो ए बी का होल बार होता है, जब इसको आप अलग अलग करोगे तो क्या हो जाता है, प्लस में कन्वर्ट हो, जैसे यहाँ पे प्लस था तो प्लस क्या हमारा डॉट में कन्वर्ट हो जाता है यहाँ पे जाके। ऐसे यहाँ पे डॉट है तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाता है और इंडिविजुअली क्या आ जाता है, इन पे बार आ जाता है अलग अलग। तो यहाँ पे ए बी का होल बार है तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और इंडिविजुअली बार आ जाएगा, ए पे बार बी पे बार, इस तरीके से। लेकिन जो हमारा लास्ट ऑप्शन डी दे रखा है उसमें A B plus A equals to B दे रखा है, ये गलत है। अगर इसको हमको सोल्व करते हैं ना ए बी प्लस ए को, तो इसको आगे हम लिख सकते थे ए कॉमन लेते तो ए बी प्लस वन होता। अब वन में हम कुछ भी ऐड करते तो वन ही आ जाता है हमारा, तो फाइनल आंसर यहाँ पे ए आना चाहिए था, लेकिन बी दे रखा है, तो ऑप्शन डी हमारा क्या है यहाँ पे गलत दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in pulse width modulation D C D C converter the rectangular voltage and current waveforms limit by. तो जो यहाँ पे रेक्टेंगुलर वोल्टेज और करंट वेवफॉर्म्स होते हैं ना, वो लिमिटेड किसके कारण होते हैं, प्रैक्टिकली ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसीज के कारण। पी डब्ल्यू एम क्या होता है हमारा, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन। इसकी मदद से हम क्या करते हैं, वेरिएबल वोल्टेज और जो वेरिएबल फ्रीक्वेंसी होती है वो ऑब्टेन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a common base connection if the current application factor is point nine, current application factor क्या होता है हमारा अल्फा, वो क्या दे रखा है हमारे को पॉइंट नाइन दे रखा है, ये पॉइंट नाइन वैल्यू इसकी दे रखी है। The emitter current is one milli ampere, तो यहाँ पर हमको दे रखा है इमीटर करंट दे रखा है हमको one milli ampere. Then the base current is given as, तो हमसे यहाँ पे पूछ रहा है बेस करंट की वैल्यू हमसे यहाँ पे पूछ रहा है। अब जानते हैं कि हम कॉमन बेस है तो आउटपुट करंट हमारा क्या होता है, यहाँ पे आईसी होता है, और इनपुट करंट क्या होता है हमारे यहाँ पे आई ई होता है। इस तरीके से हमारा क्या होता है, ये अल्फा निकल के आ जाता है। जो गेन होता है, करंट का गेन ही तो है, ये करंट गेन क्या होएगा हमारा output current divided by input current. अब बेस तो कॉमन हो गया, यानी कि आई बी जो है वो हमारा कॉमन है, तो आउटपुट में क्या आ रहा है हमारा कलेक्टर करंट, इनपुट में इमीटर करंट होगा। यहाँ पे अल्फा पॉइंट नाइन है और आई सी की वैल्यू हमारी कितनी गिवन नहीं है यहाँ पे, तो आई सी ऐसे ही रहने देते हैं। आई ई की वैल्यू क्या दे रखी है, वन मिली एम्पियर दे रखी है, तो यहाँ से आई सी निकाल सकते हैं हम, तो ये कितना आ गया हमारा पॉइंट नाइन मिली एम्पियर आ जाएगा। ये वन मिली एम्पियर गिवन था हमको, तो यहाँ से आई सी निकल गया। अब हमको आई बी निकालना है। अब हम जानते हैं कि जो हमारा आई ई रहता है वो क्या रहता है, आई सी प्लस आई बी रहता है। अब यहाँ से हमको क्या निकालना है, आई बी निकालना है, तो आई बी निकालना है तो हमारा क्या आ जाएगा, आई ई माइनस आई सी आ जाएगा आपका। तो आई ई की वैल्यू वन मिली एम्पियर थी, आई सी की value point nine milli ampere थी। सोल्व करोगे तो हमारा क्या आ जाएगा, आई बी की value point one milli ampere निकल के आएगी, जो कि ऑप्शन वन में दिया हुआ है ए में, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा point one milli ampere. Next question देखते हैं। A current I T is equals to two plus eight sine omega T is measured using moving iron type meter दिया हुआ है, यहाँ पे मूविंग आयरन दिया हुआ है, एम आई इंस्ट्रूमेंट जो है उसके बारे में बात कर रहा है, उसके द्वारा हम इसको मेजर कर रहे हैं। तो जो वैल्यू रीड करेगा वो क्या करेगा, हमारी R M S value. R M S value means का क्या होगा, ये जो डी सी क्वान्टिटी है इसका स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या कर देंगे टू का स्क्वायर प्लस जो ये हमारी वैल्यू ये इसका आर एम एस वैल्यू लेंगे उसका स्क्वायर कर देंगे। तो आर एम एस वैल्यू क्या हो जाती है हमारी एट बाई रूट टू होती है, तो इसका स्क्वायर कर देंगे। तो आगे निकल के सोल्व करेंगे तो ये फोर आ जाएगा, ये आपका कितना आ जाएगा सिक्सटीन डिवाइडेड बाई टू। आगे और सोल्व करेंगे तो यहाँ पे फोर और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, सॉरी एट का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे आपका कितना आएगा सिक्सटी फोर आएगा। ये ये आपका क्या आएगा सिक्सटी फोर आएगा। जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या आएगा थर्टी टू निकल के आएगा। और सोल्व करेंगे तो यहाँ पे थर्टी सिक्स आएगा और फाइनल वैल्यू आपकी कितनी आएगी निकल के सिक्स, तो सिक्स एम्पियर आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the simplified logical expression for the given diagram. यहाँ पे हमको फाइनल आउटपुट निकालना है क्यू की वैल्यू की सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन क्या होगी। अब आप यहाँ पे देखिए कि ये जो एंड गेट है, अब इसमें से एंड गेट क्या करता है, तीन मल्टीप्लाई करता है सिग्नल्स को, तो यहाँ पे ए बी सी इनपुट में है तो तीनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे ए बी सी आ जाएगा हमारा। अब यहाँ पे देखिए कि ये ए सिग्नल जा रहा है, यहाँ पे यहाँ पे ए जा रहा है हमारा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बी जा रहा है और यहाँ पे सी जा रहा है। अब यहाँ पे ये नोट गेट लगा हुआ है, यानी कि यहाँ बी बार आ जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा सी बार आ जाएगा। अब ये और गेट है हमारा, जो और गेट क्या रहता है दोनों का एडिशन कर देता है, तो ये B bar plus C bar निकल के आ जाएगा इस जगह पे जो आउटपुट निकल के आएगा हमारा। अब जो ये एंड गेट रहता है क्या करेगा, मल्टीप्लाई कर देगा दोनों इनपुट्स को, तो मल्टीप्लाई करेगा तो इस जगह पे क्या निकल के आएगा हमारा A B bar plus C bar, इस तरीके से निकल के आएगा हमारा।
अब फाइनली यहाँ पे फिर से और गेट लगा हुआ है, तो और गेट क्या करेगा, जो इनपुट्स हैं इसके उनको क्या कर देगा, एडिशन कर देगा। तो एक इनपुट तो ए बी सी आ रहा है यहाँ से और एक यहाँ से ये जा रहा है, तो फाइनल क्या निकालेगा, A B C plus A B bar plus C bar. जब आगे आप सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, A B C plus A B bar plus A C bar. अब आप देख लीजिए कौन से ऑप्शन से मैच हो रहा है, ऑप्शन डी से मैच हो रहा है, A B C plus A B bar plus A C bar, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the register use to store the memory address location of the next instruction to be executed is called. यहाँ पे जो भी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो भी हम एग्जीक्यूट करने वाले हैं उसका जो मेमोरी एड्रेस लोकेशन रहता है उसको कौन सा रजिस्टर स्टोर करता है, यही हमसे पूछा है। तो ये क्या होता है, हमारा जो प्रोग्राम काउंटर रहता है ये 16 बिट का रहता है, तो ये क्या करता है, हमारा नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो भी एग्जीक्यूट होने वाला है उसके एड्रेस को क्या करता है, स्टोर करके रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following instrument control buses is called I triple E four eighty eight bus. यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सी जो बसेस रहती है उनको क्या कहते हैं हम, I triple E four eighty eight buses रहती हैं। तो यहाँ पे जो G P I B बस रहती है उसको हम I triple E four eighty eight bus कहते हैं। पिछले वीडियो में हमने जी पी आई बी का फुल फॉर्म क्वेश्चन में एक क्वेश्चन गिवन था जिसमें पूछा था कि जी पी आई बी का फुल फॉर्म क्या होता है, और यहाँ पे आप पूछ लिया कि I triple E four eighty eight bus रहती है वो कौन सी बस होती है, तो जी पी आई बी बस ही हमारी क्या होती है, I triple E four eighty eight bus होती है। जी पी आई बी का फुल फॉर्म क्या होता है हमारा, जनरल पर्पज इंटरफेस बस होती है। ये पिछले वीडियो में भी मैंने इस तरीके का आपको इमेज दिखाई थी कि ये जो रहता है पोर्ट रहता है, G P I B port या G P I B connected कह रहा हो, इस तरीके का जो एक ये रहता है कनेक्टर, इसको क्या करते हैं, इसमें यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statements is false regarding semiconductor devices. Semiconductor devices से रिलेटेड इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। पहला ऑप्शन ए आप देखेंगे तो electrons and holes move opposite to each other. तो जो हमारा कोई भी सेमीकंडक्टर रहता है उसमें क्या कर रहते हैं, इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव कर रहे हैं तो जो हमारे होल्स रहते हैं क्या रहते हैं, अपोजिट में मूव करते हैं। ये बिल्कुल सही है, हमेशा यही होता है। Current and electrons move opposite to each other, ये तो आपको सबको पता है कि कोई भी वायर है हमारा उसमें क्या हो रहा है हमारा, अगर इलेक्ट्रॉन्स हमारे इधर मूव कर रहे हैं तो जो करंट रहेगा हमारा वो क्या रहेगा, करंट की डायरेक्शन ऐसे रहेगी आई। इस तरीके से हमारा क्या होगा, करंट मूव करेगा। अब ऑप्शन डी देख लेते हैं, holes are majority charge carriers in P type semiconductor. तो पी टाइप सेमीकंडक्टर्स में क्या रहते हैं, हमारे होल्स ही मेजोरिटी में रहते हैं, और जो एन टाइप अगर हमारा सेमीकंडक्टर रहता है तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स क्या रहते हैं, हमारे मेजोरिटी में रहते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शन सी है ना वो गलत है, current and holes move opposite to each other.
यहाँ पे क्या लिख रखा है, करंट और होल। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और होल जो रहते हैं वो तो सही है कि अपोजिट में मूव करते हैं। यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहा था तो होल जो रहेगा हमारा वो इधर मूव करेगा। तो करंट की डायरेक्शन भी यहाँ पे देखिए इधर ही है, करंट की डायरेक्शन भी और होल की डायरेक्शन भी इधर है। तो करंट और होल की डायरेक्शन तो क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए। लेकिन ऑप्शन सी में हमारे क्या लिखा है, करंट और होल क्या रहते हैं, अपोजिट में मूव करते हैं। तो ये ऑप्शन सी हमें गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following configuration is also called an emitter follower. ये क्वेश्चन बहुत फेमस क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया है कि जो इमीटर फॉलोअर रहता है वो किसको कहते हैं। तो जो कॉमन कलेक्टर रहता है उसी को क्या कहते हैं हम, इमीटर फॉलोअर कहते हैं। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, asynchronous motor is said to be dash and draws a current when the voltage is less than the back EMF. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो हमारा वोल्टेज रहता है अगर वो बैक ईएमएफ से कम हो जाता है, यानी कि कहने का मतलब है कि जो बैक ईएमएफ अगर हमारा वोल्टेज से ज़्यादा हो जाता है तो जो मोटर रहेगी वो ओवर एक्साइटेड होएगी या अंडर एक्साइटेड होगी या फिर लीडिंग पे काम करेगी या लैगिंग पे काम करेगी। सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि ईबी यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है, ईबी अगर हमारा ज़्यादा हो रहा है इसका मतलब क्या हो जाएगा, मोटर क्या होगी, ओवर एक्साइटेड हो रही है, ये हम समझ सकते हैं। या फिर अगर आपको ऐसा नहीं आता है तो ये भी आप इस जो हमारे इन्वर्टेड we curves होते हैं इस तरीके से भी देख सकते हैं। इधर हमारा क्या होता है, इधर की साइड में अंडर एक्साइटेड रहता है और इधर हमारा रहता है ओवर एक्साइटेड रहता है। अब आप देखिए कि जो ओवर एक्साइटेड रहता है उस पर क्या आ रहा है, हमारा लीडिंग पावर फैक्टर हो रहा है और अंडर एक्साइटेड पे हमारा क्या हो रहा है, लैगिंग पावर फैक्टर रह रहा है। तो हमको पता चल रहा है कि अगर जो हमारा जनरेटेड ईबी जो है हमारा बैक ईएमएफ अगर वो ज़्यादा हो जा रहा है टर्मिनल वोल्टेज से, इसका मतलब क्या हो रहा है हमारा कि क्या हो रहा है, मोटर जो है ओवर एक्साइटेड हो गई है। तो ओवर एक्साइटेड कंडीशन है यानी कि लीडिंग पावर फैक्टर पे वो वर्क कर रही होगी। तो कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है यहाँ पे, ऑप्शन ए हमारा मैच हो रहा है कि ओवर एक्साइटेड कंडीशन में है और लीडिंग करंट को यहाँ पे क्या कर रही है, ड्रॉ कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, average value of the waveform shown below is. यहाँ पे एवरेज वैल्यू निकालने के लिए बोला है। तो देखिए यहाँ पे स्क्वायर वेव फॉर्म है जो भी यहाँ पे गिवन है हमको। तो स्क्वायर वेव फॉर्म के लिए एक शॉर्टकट है कि जो भी हमारी पीक वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू जो भी है, यानी कि ये जो ट्वेंटी दी हुई है इसको I am voltage है यहाँ पे, तो ये वी एम मान लेते हैं। तो जो भी मैक्सिमम वैल्यू रहती है हमारी या एम्पलीट्यूड रहता है, तो क्या करते हैं सिंपली हम अगर देखेंगे तो इसका फॉर्मूला बन जाता है हमारा। एम्पलीट्यूड को लिखो आप सबसे पहले, उसके बाद में मल्टीप्लाई में आप लिखो जो भी हमारा टाइम कंडक्टिंग टाइम जो रहता है वो डिवाइडेड बाय टोटल टाइम, ये हमारा एवरेज निकालने का फॉर्मूला है। तो अब यहाँ से एवरेज अगर इस फॉर्मूले से निकालेंगे तो एम्पलीट्यूड आप यहाँ पे देख लीजिए, टोटल एम्पलीट्यूड यहाँ पे ट्वेंटी वोल्ट दिया हुआ है यहाँ पे ऊपर, अब यहाँ पे कंडक्टिंग टाइम देखिए कि अब ये पूरी जो एक साइकिल है यहाँ से लेके यहाँ तक की, जो ये साइकिल है इसमें किस टाइम के लिए कंडक्ट कर रहा है, बस इस टाइम के लिए कर रहा है, यानी कि पॉइंट वन सेकेंड के लिए। तो कंडक्टिंग टाइम हमारा पॉइंट वन ऊपर आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा हमारा टोटल टाइम, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना टाइम दे रखा है हमको, पॉइंट थ्री सेकेंड, तो पॉइंट थ्री सेकेंड आप यहाँ पे लिख दीजिए। तो यानी कि क्या हो गया, ट्वेंटी बाई थ्री हो गया। अब ट्वेंटी बाई थ्री जब आप सोल्व करते हैं तो ये आता है हमारा सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन वोल्ट। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज के वीडियो में इतने ही क्वेश्चन है, बाकी जितने भी क्वेश्चन बचे हैं उनको नेक्स्ट वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। अभी वीडियो वैसे ही काफ़ी लंबा हो गया है, थर्टी थ्री मिनट्स का, तो बाकी जितने भी क्वेश्चन हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.